अगर आपको Mr. Thriller movies देखना पसंद है तो इस वीडियो को एंडिंग तक जरूर देखना हम Song C, Red Oil Paper Umbrella movie रिव्यू करने वाले है ये एक Mr. Thriller dark comedy movie है जो एक detective के बारे में है इस movie में कुछ खून हो रहे है जिनकी लाशे अपने आप जल जाती है एक detective इस mystery को solve करने की कोशिश कर रहा है लेकिन वो खुदी इसमें first जाता है तो दोस्तो ये सब कौन और क्यू कर रहा है और इन जलने वाली लाशों का क्या रहसे है ये जाने के लिए आपको ये movie देखनी होगी दोस्तो movie का concept काफी अच्छा है और इसका presentation भी मुझे बहुत पसंद आया movie का direction perfect है और सारे के सारे performances भी आपको पसंद आते है इसमें आपको बहुत सारे interesting characters देखने को मिलेंगे even इसके side characters भी काफी entertaining है characters को काफी अच्छी तरीके से develop किया है और main character के साथ आप पूरी तरीके से connect हो जाते हो main character आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा और इसकी acting भी बढ़िया है movie की heroine भी काफी cute लगती है और इसका performance भी बहुत अच्छा है movie की शुरुआत भी काफी interesting है ये लाशे आपने आप क्यू जल रही है ये भी आप जानना चाते हो यहाँ पर पुराने समय का investigation जिस तरीके से दिखाया है वो बात आपको काफी impress करती है मतलब दोस्तो हर एक चीज़ को यहाँ पर बहुती बढ़िया तरीके से present किया है मूवी खतम होते होते इन सारी चीज़ों का logical answer आपको मिल जाता है इसके अलवा sets भी बिल्कुल realistic लगते है शुरुआत से लेकि ending तक आपका मूवी में interest बना रहता है हमेशा आगे क्या होने वाला है ये जानने की excitement भी रहती है इसके अलवा दोस्तों कुछ सिंस में आपको comedy भी देखने को मिलेगी जिसे देखकर आपको हसी भी आएगी मूवी का suspense भी बिल्कुल ending तक बना रहता है बहुत सारी चीज़ों को आप gaze भी नहीं कर पाओगे ये लगबग सिर्फ एक घंटा और 15 मिनिट की मूवी है और आपको पूरी तरीके से entertain करती है एक दो सिंस में आपको कुछ decent action sequences भी देखने को मिलेंगे मूवी की production value भी काफ़ी अच्छी है और cinematography भी मुझे बहुत पसंद आई screenplay भी fast paste और engaging है आप इस मूवी का दूसरा पार्ट भी देखना चाओगे इंडी डबिंग अच्छी है और इसमें कोई adult scene भी नहीं है प्रो ओडियंस को भी ये बहुत पसंद आईगी और overall ये एक काफी entertaining मूवी है red oil paper umbrella का concept भी आपको ending तक समझ में आ जाएगा और वो हमेशा है दूसरे पार्ट में भी देखने को मिल सकता है तो दोस्तो अगर आपको mystery thriller movies देखना पसंद है तो इसे आप ज़रूर देख सकती हो मैं इस movie को दूँगा 8 out of 10 वीडियो अगर आपको helpful लगा होगा ध्युत्राइब धार वाराइब जी आपको मैं आपको अबाएब गार लोगाइब नुमाने ये भीडिवीप देखने को दो तोस्तों को द्वब ऑी आपको